गाइज आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों से डिस्कस करूंगा कि क्या आप लोगों को WordPress 2024 को जैसे जैसे हम अप्रोच कर रहे हैं इस्तेमाल करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, और अगर आपको करना चाहिए तो किस तरह की hosting लेनी है, कौन कौन से प्लगइन्स वगैरह यूज कर रहे हैं आप लोगों को, और किस तरह से आप लोग का अप्रोच रहना चाहिए जब आप लोग WordPress को यूज करना कंसीडर कर रहे हो। तो सबसे पहले तो यार देखो, WordPress आप लोगों के काम को आसान बनाता है जब आप एक्चुअल में एक ब्लॉग लिखना चाहते हो। Let us से मैं कुछ कॉन्टेंट पब्लिश करना चाहता हूँ वेब पर, और मैं चाहता हूँ कि उस कॉन्टेंट पर ट्रैफिक आए और उस कॉन्टेंट के ट्रैफिक से या तो मैं पैसे कमा लूं या इन सम वे और दी अदर मैं अपनी सर्विसेज को प्रमोट कर लूं। वैसे मैं अगर मैं एक अपनी वेबसाइट बनाने के बारे में सोचता हूं तो मुझे उस पर SEO करना पड़ेगा, मुझे उसको डिजाइन करना पड़ेगा, फिर मुझे उसको डेवलप करना पड़ेगा, फिर मुझे ये चेक करना पड़ेगा उसमें कोई बग ना आ जाए, उसके डाउन होने के भी चांसेस है यार, क्योंकि जब कोडिंग मैंने करी है there is a good chance कि मैंने कोई एक्सेप्शन छोड़ दिया, उसमें कोई एरर छोड़ दिया हो। ऐसे में ये जो पूरी प्रोसेस है ना वो अपने आप में बहुत ज्यादा टाइम लेती है अगर मैं खुद से डेवलप करूंगा तो। WordPress में क्या होता है कि कॉन्टेंट पब्लिश करने के टूल्स होते हैं, विजेट्स होती हैं, आप लोग एक ऐसी वेबसाइट तैयार कर सकते हो WordPress से कि आपका काम फिर सिंपली ये रह जाएगा कि आप पोस्ट करो अपने पोस्ट को, यानी कि अपने कंटेंट को, ठीक है, उसमें इमेज को अपलोड करने की यूटिलिटीज, वीडियोस को अपलोड करने की यूटिलिटीज, उसी के साथ साथ आप लोगों को स्लग डिफाइन करने की यूटिलिटीज, आपको किसी चीज की टेंशन नहीं लेनी है, सब कुछ इनबिल्ट होती है, मीडिया लाइब्रेरी से लेकर सब कुछ। तो किसी भी तरह का कंटेंट आप लोग पब्लिश करने की कोशिश कर रहे हैं या सोच रहे हैं कंटेंट पब्लिश करने के बारे में, तो आप ये मत सोचिए कि यार अब तो मुझे अपनी वेबसाइट बनानी चाहिए, गो फॉर WordPress अगर आपको टाइम बचाना है तो। अब बहुत सारे लोग कहते हैं एआई आ गया है तो एआई से क्यों ना बनवा ले वेबसाइट, हम लोग WordPress इस्तेमाल करें। WordPress आप इसलिए इस्तेमाल करो क्योंकि WordPress is optimise for content, सालों साल से लोग इस्तेमाल कर रहे हैं इसको, तो एकदम बग फ्री है, कोई इतनी बड़ी आप लोगों को प्रॉब्लम कोई ऐसी देखने को नहीं मिलेगी। खुद से डेवलप करोगे तो प्रॉब्लम आ सकती है। अब WordPress में होता क्या है कि पेजेस होते हैं और पोस्ट होता है। पोस्ट होता है वो कंटेंट जो कि आप लोग अपना पब्लिश करना चाहते हो, और पेजेस वो पेजेस होते हैं जिसको एक पर्टिकुलर यूआरएल में आप लोग देखना चाहते हो। फॉर एग्जाम्पल हम लोग बात करते हैं अबाउट पेज की, कॉन्टैक्ट पेज की, सर्विसेज वाले पेज की, या आप एज अ पेज बना सकते हो WordPress में। अगर आप लोग पोस्ट बनाओगे तो पोस्ट अगर आप लोग बनाते हो तो हर पोस्ट का एक टाइटल होगा, एक स्लग होगा, उसके अंदर का कंटेंट होगा जो कि आपके ब्लॉग का मेन कंटेंट होगा। इसके बाद जैसे जैसे 2024 अप्रोच कर रहा है, आप लोगों को इतनी अच्छी अच्छी चीजें WordPress के अंदर मिलती है। फॉर एग्जाम्पल मैं नाम लेना चाहूंगा Elementor का। आप लोग Elementor का इस्तेमाल करके चुटकियों में वेबसाइट बना सकते हो और अपने पोस्ट को जिस हिसाब से आप चाहो वैसा अपीयर करता हुआ दिखा सकते हो। Elementor के अंदर बहुत सारी टेम्पलेट्स भी होती हैं जो कि आप लोग यूज कर सकते हो, और आज की तारीख में जितने भी लोग WordPress यूज करते हैं Elementor को वो लोग डेफिनेटली कंसिडर करते हैं, क्योंकि इसके अंदर जो विजेट्स वगैरह होती हैं वो आपके काम को बहुत आसान बना देती हैं। Elementor को एज अ प्लगइन आप लोग डाउनलोड कर सकते हो। प्लगइन्स बेसिकली आपकी WordPress website को सप्लीमेंट करती हैं, जिससे कि आपकी WordPress website की फंक्शनैलिटी जो बेसिक आपको WordPress देता है उससे भी ज्यादा हो जाती है। अगर आप लोग खुद की वेबसाइट बिल्ड करोगे तो आपको उसमें SEO करना पड़ेगा, आपको उसमें एफर्ट डाल के ऑप्टिमाइजेशन करने पड़ेंगे। WordPress और Elementor की सहायता से आप ऑटोमेटिकली ये सब चीजें कर सकते हो। तो अगर आप लोग अपने बिजनेस को ग्रो करने की कोशिश कर रहे हो तो एक डेफिनेटली ब्लॉग आप लोग बनाओ और उस पर हाई क्वालिटी कंटेंट पब्लिश करो, जिससे कि वो गूगल पे रैंक करे और ट्रैफिक आए आपके ब्लॉग पर एंड इन टर्न आपकी प्रोडक्ट एंड सर्विसेज पर। तो डेफिनेटली आप लोग को WordPress तो इस्तेमाल करना ही चाहिए 2024 में अगर आप लोग कंटेंट पब्लिश करने का देख रहे हो तो। तो यार अब मैं बात करना चाहूंगा कि hosting क्या होता है और क्यों आप लोगों को hosting के बारे में वरी करना चाहिए। तो देखो बेसिकली जो भी आपके क्लाइंट्स होंगे उनको जो डेटा मिलेगा वो सर्वर से मिलेगा और वो मिलेगा hosting के थ्रू। अब दो तरह की होस्टिंग्स होती हैं टिपिकली, एक शेयर्ड hosting होती है और एक डेडिकेटेड hosting होती है। शेयर्ड hosting में ये होता है कि भाई एक सर्वर सेटअप कर देता है आपका hosting प्रोवाइडर और उस पर अपने सारे कस्टमर्स को या उनका डेटा रख देता है और वहां से उन सारे कस्टमर्स के क्लाइंट को सर्व होता है। ऑब्वियसली एक सिस्टम है, सारे क्लाइंट्स को सर्व कर रहा है, वो भी अलग अलग लोगों के, यानी कि मान लो मैं शेयर्ड hosting खरीदता हूँ, आप भी खरीदते हो, आपका दोस्त भी खरीदता है, तो हम तीनों के क्लाइंट्स को सर्व किया जाएगा इस एक सर्वर से। आप इसको मान सकते हो एक कंप्यूटर से। अब अगर इस कंप्यूटर के अंदर रैम की कमी पड़ती है या फिर रिसोर्सेज की कमी पड़ती है, हम सबकी वेबसाइट जो है सफर करेंगी। यहाँ पर आती है डेडिकेटेड hosting, यानी कि डेडिकेटेड hosting में आपका hosting प्रोवाइडर आपसे कहता है कि भाई साहब ये आपका सर्वर है, इस सर्वर को आप ले लो, ये सर्वर आपका हुआ, इसमें दो जीबी रैम है, इसमें जो है लेट से एस एस डी लगी हुई है एक टीबी की, और उसी के साथ साथ लेट से आप लोगों की लगी हुई है उसमें टू वी सी पी यूज और एस एस डी मान लो एडिशनली एन वी एम ई लगी हुई है, तो ये सारी रिसोर्सेज आपकी। अब एक बहुत ज़्यादा पूछे जाने वाला सवाल ये होता है कि मेरा पास एक सर्वर है तो वो कितने विजिटर्स को हैंडल कर सकता है। ये सवाल मोस्ट ऑफ द केसेस में इसका एक स्ट्रेट फॉरवर्ड आंसर नहीं होता है, क्योंकि आपका सर्वर कितनी प्रोसेसिंग कर रहा है ये डिपेंड करता है एक्चुअल लोड पर कि आपका सर्वर एक गिवन पॉइंट इन टाइम में कितनी प्रोसेसिंग करेगा। इसको कैलकुलेट कर पाना नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है। आपको अपनी साइट के लिए देखना पड़ेगा कि जब लेट से आपकी साइट पर एक बार में 200 यूजर्स आ रहे हैं तो आपकी वेबसाइट का लोड कितना बढ़ रहा है, सीपीयू कितना परसेंट यूज हो रहा है, रैम कितना परसेंट यूज हो रहा है, और ये सारी की सारी जो सेटिंग्स है वो आपके hosting प्रोवाइडर आपको दिखाता है। नाउ अगर आप लोग hosting खरीदना चाहते हैं तो आई रिकमेंड Elementor की hosting for WordPress. Why I recommend Elementor hosting is because कि यार Elementor आप एनीवे यूज करने वाले हैं अगर आप लोग विजेट्स वगैरह बना रहे हैं। मेरे केस में तो मैं मोस्ट ऑफ द केसेस में Elementor यूज करता ही करता हूँ। अब अगर मुझे एक ही जगह पर मिल रही है मेरी hosting का डैशबोर्ड, मुझे मेरे WordPress website में क्या क्या चीज़ें हैं वो मिल रही हैं, फिर उसी के साथ साथ एक ही प्रोवाइडर को पैसे देकर मुझे मिल रहा है मेरे पेड विजेट्स, मुझे मिल रही है मेरी hosting जिसके लिए एनीवे मुझे पे करना ही है, तो hosting के साथ मुझे ऑन टॉप ऑफ hosting इतनी सारी चीज़ें जिसे मैं कहूँगा सॉफ्टवेयर फ्री में मिल जा रहे हैं, प्लगइन्स फ्री में मिल जा रहे हैं, that is the best. And ये बात मैं WordPress के लिए बोल रहा हूँ by the way. Elementor builder का प्रो प्लान आप लोगों को मिल जाता है, यानी कि आपको Elementor बिल्डर के लिए पैसे देने की जरूरत ही नहीं है। अगर आप किसी और प्रोवाइडर से hosting खरीदते हो खरीद लो, लेकिन उसके बाद अगर आपको Elementor का प्रो यूज करना है तो भाई साहब उसके अलग से पैसे देने पड़ेंगे आपको। फिर Elementor is developed like anything now. आप लोगों को इस बात की तो चिंता करने की जरूरत ही नहीं है कि डाउन टाइम आएगा, दिक्कतें आएंगी। Elementor को मैं पिछले दो साल से यूज कर रहा हूँ उनकी hosting को, and my websites are running like a charm. तो अगर आप लोग देख रहे हो hosting खरीदना तो आप Elementor की hosting खरीद सकते हो। सिंपली आप नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक को क्लिक करके एक अच्छा डिस्काउंट प्राप्त कर सकते हो। आपको सिंपली जाना है Elementor की वेबसाइट पर, वहां पर इनका ये जो प्लान है वो खरीद लेना है, एंड इस प्लान को खरीदने के बाद आप लोगों को Elementor की hosting मिल जाएगी और उसी के साथ साथ Elementor के पेड विजिट्स मिल जाएंगे on top of this hosting, which in my opinion is a great deal. And hosting अगर आप लोग एक अच्छी ले लेते हो तो आपकी वेबसाइट ऑप्टिमाइज्ड रहती है, आपका जो हैवी ट्रैफिक पर वेबसाइट की परफॉर्मेंस है वो भी अच्छी रहती है। तो इसीलिए आप लोगों को एक रिलायबल hosting प्रोवाइडर चूज करना चाहिए और कभी भी एक ऐसे hosting प्रोवाइडर के साथ अपनी वेबसाइट को होस्ट नहीं करना चाहिए जो कि जाना माना ना हो, क्योंकि होता यह है कि आपकी जो वेबसाइट है उस पर डाउन टाइम आ सकता है और अगर आपकी वेबसाइट पर डाउन टाइम आया तो आपकी गूगल रैंकिंग्स तो डाउन होनी ही होनी है। तो आपकी जो hosting है उसको आप अच्छी तरह से चुने और बहुत ही सेंसिबली चुने। सो गाइज, अब हम लोग चलेंगे कंप्यूटर स्क्रीन में और ट्राई करेंगे Elementor को और Elementor Hosting को और देखेंगे कि किस तरह से काम करती है Elementor Hosting हम लोगों के लिए। Let's move on to a computer screen now. So guys, मैं भी यहाँ पर आ चुका हूँ अपनी कंप्यूटर स्क्रीन के अंदर और अब हम लोग देखेंगे Elementor के वो प्लान्स जो कि आप लोगों को काफी हेल्प करेंगे अगर आप लोग एक WordPress website बनाना चाहते हैं तो। तो Elementor की वेबसाइट पर अगर आप लोग जाएंगे तो और hosting पर जाएंगे तो आपको WordPress hosting मिलेगी। अभी सिर्फ मामूली WordPress hosting नहीं है, क्योंकि इसी के साथ साथ आप लोगों को Elementor का एक्सेस भी मिलता है। अगर आप लोगों को पता नहीं Elementor कैसे यूज करना है तो सिंपली इस तरह से आप ड्रैग एंड ड्रॉप करके चीजों को लगा सकते हैं। आपको हेडिंग लगानी है, टेक्स्ट लगाना है, इमेजेस लगाना है, आप डायरेक्टली इस तरह से कर सकते हैं इसको, ठीक है। और इसके कुछ फीचर्स मैं आप लोगों को बता दूं कि इसमें अल्ट्रा हाई परफॉर्मेंस है, यानी कि 99% अप टाइम आप लोगों को देखने को मिलता है। फिर आपको एक फ्री एसएसएल सर्टिफिकेट मिलता है जिसका बहुत सारे hosting प्रोवाइडर अलग से चार्ज भी करते हैं। और अगर आप लोग खुद से सेटअप कर रहे हो एसएसएल सर्टिफिकेट तो, तो भाई रहने दो, मतलब मैं क्या बताऊं आपको, मैं ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ, मैं आपको बताता हूँ, ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि आप लोग कहोगे कि यार मुझे आता है मैं कर लूंगा, बट the problem is कि आप कंटेंट पर फोकस करोगे या आप इन चीजों पर फोकस करोगे। यहाँ पर क्या होता है, एक डैशबोर्ड में सब कुछ आप लोगों को मिल जाता है। फिर इसके बाद सीडीएन, सीडीएन का कॉन्सेप्ट आपको बताता हूँ। सीडीएन में बेसिकली क्या होता है कि आपकी जो साइट है, जो स्टैटिक कंटेंट है वो कैश्ड हो जाता है, यानी कि उसकी कॉपीज आपके अलग अलग लोकेशंस पर आ जाती है। मान लो मैं इंडिया से एक्सेस कर रहा हूँ वेबसाइट को तो इंडिया में एक कॉपी होगी। अब मान लो कोई यूनाइटेड स्टेट से कर रहा है एक्सेस तो वहां पर एक कॉपी होगी। फिर मान लो लंदन से कोई एक्सेस कर रहा है, एक कॉपी वहां पर होगी। तो होगा क्या कि ये जो कंटेंट डिलीवरी नेटवर्क है आपके कंटेंट की अलग अलग कॉपीज रखेगा फॉर फास्टर एक्सेस, और ये आप लोगों को क्लाउडफ्लेयर के द्वारा प्रोवाइड किया जाता है। आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है, आपको यहाँ पर Elementor के डैशबोर्ड में देखने को मिलेगा बाय डिफॉल्ट। तो काफी बढ़िया चीज है। एक और जो इसका फीचर अच्छा लगता है मुझे वो है स्टेजिंग टूल, यानी कि आप अपनी वेबसाइट को स्टेज कर सकते हो, लाइव करने से पहले आप देख सकते हो। और आप लोगों ने मेरा डेवलपमेंट स्टेजिंग और प्रोडक्शन एनवायरनमेंट वाला वीडियो नहीं देखा है तो आप लोग को मैं बता दूं कि डेवलपमेंट एनवायरनमेंट में आप पहले डेवलपमेंट करते हैं, फिर उसके बाद आप अपनी वेबसाइट को स्टेज करते हैं ये देखने के लिए कि जब आपकी वेबसाइट लाइव जाएगी तो कैसा होगा। नियरली आप लोग प्रोडक्शन में ही चले जाते हो, लेकिन अपने यूजर्स के साथ नहीं, अपने रियल क्लाइंट्स के साथ नहीं, लेकिन आप उसको टेस्ट करते हो। और जो हमारा प्रोडक्शन होता है वो तो हमारी जो साइट जब लाइव हो जाती है उसको हम प्रोडक्शन कहते हैं। और इसके डैशबोर्ड काफी स्मूथ है, काफी बढ़िया सी फील आती है इसमें। अगर आप लोग एक हॉबी ब्लॉग स्टार्ट कर रहे हो जो कि शायद एक बड़े बिजनेस में कन्वर्ट हो सकता है, तो मैं आप लोगों से कहूंगा कि आप बेसिक के साथ चले जाओ, जो कि आप लोग को नाइन डॉलर नाइनटी नाइन सेंट्स का पड़ता है। और अगर आप लोग एक सीरियस बिजनेस खोल रहे हो, यानी कि ऑलरेडी आप डाउन टाइम जो है कोई भी किसी भी तरह की गड़बड़ जो है वो आप लोग अफोर्ड नहीं कर सकते, तो आप लोगों को बिजनेस के साथ जाना है। और अगर आप ग्रो और स्केल के साथ जाते हो, इसका मतलब कि आप एक से ज़्यादा WordPress website जो है वो होस्ट करना चाहते हो। अगर आप लोग स्केल यहाँ पर यूज़ करते हो, जैसे कि आप लोग चाहते हो कि यार पाँच दस ब्लॉग्स हैं, मैंने राइटर्स को हायर करना है और बल्क में बनाना है, तो आप इसके साथ जा सकते हो। तो ये Elementor Hosting के कुछ प्लान्स है जो कि मैं आप लोगों को दिखाना चाहता हूँ। अब एक सबसे बड़ी चीज़ यहाँ पर यह है कि आप लोग को thirty day money back guarantee मिलती है, यानी कि अगर आपने इनके प्लान को खरीदा तीस दिन के अंदर अंदर आप अपने पैसे वापस जो है रिक्वेस्ट कर सकते हो। यानी कि आपको अगर अच्छा नहीं लगता है, किसी भी तरह की चीज़ आती है, तो आप कह सकते हो भाई मेरे पैसे मुझे वापस दे दो और आप साइड हो सकते हो। लेकिन यार ये काफी वर्थ इट है क्योंकि इसमें फ्री Elementor डोमेन आप लोगों को देखने को मिल जाता है, फिर Elementorpro का बिल्डर भी आप लोग को मिलता है, यानी कि आपके एक प्लान के साथ आपको ना ही सिर्फ WordPress hosting मिल रही है लेकिन Elementor का बिल्डर भी मिल रहा है। अब अगर आप लोग लोकली WordPress इस्तेमाल कर रहे हो तो मैं लोकल डब्ल्यूपी आप लोगों को बताना चाहता हूँ क्या है, क्योंकि ये एक ऐसी चीज़ है जो कि आप लोगों को बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी। तो ये एक लोकल WordPress का डेवलपमेंट टूल है, मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, एकदम एब्सोल्युटली फ्री है। मैं यहाँ पर विंडोज़ चुनूंगा क्योंकि मैं विंडोज़ पर हूँ और यहाँ पर मैं यहाँ पर जो है अपना नाम डाल दूंगा और ऑर्गेनाइजेशन इंडिपेंडेंट फ्रीलांसर, और यहाँ पर आप देख सकते हो कि मेरा डाउनलोड स्टार्ट हो गया और मैं इसको इंस्टॉल कर सकता हूँ। बहुत ही सिंपल सा प्रोसेस है इसका, छह सौ तेईस एम बी का है। अब लोकल डब्ल्यूपी का सबसे ज़्यादा मैं कहूँगा एडवांटेज आप लोग को ये मिलने वाला है कि आप लोग बिना hosting के इसमें अपनी वेबसाइट को डेवलप कर सकते हो। तो ये बहुत सारे कम लोगों को पता होता है। और एक बार आपकी वेबसाइट बन गई तो Elementor hosting is something that can actually help you a lot. अब यहाँ पर एक WordPress website आप लोगों को सेटअप करके दिखाऊंगा और उसमें आप लोग को दिखाऊंगा कि किस तरह से आप लोग Elementor का जो प्लगइन है वो यूज कर सकते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हो कि ये जो हमारा विंडोज के लिए लोकल डब्ल्यूपी था वो डाउनलोड हो गया और अब मैंने इसको रन किया है। रन क्यों नहीं हो रहा है, मैं इसको ओपन करता हूँ और यहाँ पर मुझसे पूछ रहा है कि कितने यूजर्स के लिए आप लोग इसको इंस्टॉल करना चाहते हो। तो मैं आ, सिर्फ अपने लिए इंस्टॉल करना चाहता हूँ इसको। नेक्स्ट करूंगा, इंस्टॉल पर क्लिक करूंगा और वेट करूंगा इसके इंस्टॉल होने का। और यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये रन लोकल लिख कर आ रहा है, यानी कि जो लोकल डब्ल्यूपी है वो मेरा रन हो जाएगा। अब अगर मैंने पहले इंस्टॉल कर रखा है लोकल डब्ल्यूपी तो डेटा आई थिंक ये परसिस्ट करता है, बट अभी के लिए आप लोग यहाँ पर देखना कि जैसे मैं इसको लॉन्च करूंगा तो ये मुझे एक लोकल WordPress website बनाने में मदद करेगा। अब जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो कि दो साइट्स मेरी ऑलरेडी बनी हुई है क्योंकि मैं इसको ऑलरेडी यूज़ करता हूँ, बट अभी मैं यहाँ पर आप लोगों को एक नई साइट बनाकर दिखाऊंगा। तो मैं यहाँ पर प्लस पर क्लिक करूंगा, यहाँ पर ये कह रहा है क्रिएट अ न्यू साइट। मैं यहाँ पर एक नई साइट WordPress साइट क्रिएट करूंगा, नेक्स्ट पर क्लिक करूंगा, इसका नाम मैं Elementor डेमो रख देता हूँ एंड ई को कैपिटल कर देते हैं। और एडवांस ऑप्शन में आप लोगों को यहाँ पर कहाँ पर डेटा वगैरह चाहिए वो आप लोग देख सकते हो, बट मैं इसको यहाँ पर कंटिन्यू करूंगा और मैं आप लोगों को दिखा दूँ कि ये जो हमारा Elementor डेमो डॉट लोकल है इसका यूआरएल होने वाला है। तो मैं इसको कंटिन्यू करूंगा। फिर इसके बाद आप कौन सा पीएचपी यूज़ करना चाहते हैं, प्रीफर्ड हमेशा काम करता है। फिर इसके बाद मैं इसको रूट और रूट ये करता हूँ और ऐड साइट पर क्लिक कर दूंगा और ये साइट जो है एक स्पिन कर देगा आपके लिए एक नई WordPress साइट, जो कि in my opinion is an amazing thing यार, क्योंकि आप लोग की जो XAMPP इंस्टॉल करने की हैसल है और आप लोग की एक पूरी WordPress website को सेट करने की हैसल है वो यहाँ पर बच जाती है। मैं अलाउ करूँगा इसको और जैसे ही मैं इसको अलाउ करूँगा फायरवॉल से, ये देखो मुझे Elementor डेमो डॉट लोकल पर ये साइट स्पिन करके दे देगा। और इसका जो इंटरफेस है वो मुझे काफ़ी बढ़िया लगता है। सबसे बड़ी बात यह है क्योंकि इसके इंटरफेस को मैं यूज़ करके डायरेक्टली फोकस कर सकता हूँ अपने काम पे। मुझे आ, मैं इसको भी अलाउ करता हूँ और एनजिनेक्स को भी अलाउ करूँगा, क्योंकि क्या है कि एक होस्ट रिडायरेक्शन ये लगाता है आपकी होस्ट फाइल में, क्योंकि तभी आप लोग Elementor डेमो डॉट लोकल पर जा सकते हो। बहुत ही बढ़िया ऐप है लोकल डब्ल्यू पी, और मैं इसको यहाँ पर स्टार्टिंग अप साइट सर्विसेज, थोड़ा टाइम लग रहा है, वेट करूँगा इसका। अब यहाँ पर जैसे कि आप लोग देख सकते हैं कि इस तरह का डैशबोर्ड आप लोग को देखने को मिलता है और यहाँ पर मैं डब्ल्यू पी एडमिन पर क्लिक करूंगा और मेरा यहाँ पर एडमिन साइट खुल जाएगी। मैंने रूट और रूट दिया है, यहाँ पर मैंने जो यूजर है वो रूट दिया है, पासवर्ड भी रूट दिया है और इसको मैं रिमेंबर मी करके लॉग इन कर दूंगा। और जैसे ही मैं ये करूंगा, आप देखो मेरी ये जो WordPress डैशबोर्ड है वो मुझे देखने को मिल जाएगा। अब मैं यहाँ पर प्लगइन्स में आऊंगा और यहाँ पर ऐड न्यू पर क्लिक करूंगा और Elementor को यूज करने के लिए मैं यहाँ पर Elementor सेलेक्ट करूंगा। और जैसे ही मैं Elementor सेलेक्ट करूंगा वैसे ही आप देखो यहाँ पर ये इंस्टॉल नाउ आ गया। तो इस तरह से हम लोग जो है प्लगइन्स को इंस्टॉल कर सकते हैं। और जैसे ही मैं ये करूंगा, आप लोग देखना यहाँ पर कि मेरा जो ये Elementor प्लगइन है वो इंस्टॉल हो जाएगा और फिर मैं इसके बाद Elementor बिल्डर को स्टार्ट कर सकता हूँ इसको एक्टिवेट करने के बाद। तो मैं इसको एक्टिवेट कर रहा हूँ पहले, और जैसे ही मैं इसको एक्टिवेट करूंगा यहाँ पर मैं अपना Elementor अकाउंट बनाऊंगा। तो मैं यहाँ पर कनेक्ट योर अकाउंट पर क्लिक करूंगा और यहाँ पर मैं अपना जो अकाउंट है उसको लॉग इन कर रहा हूँ। और यहाँ पर आप देख सकते हो मुझे अपनी साइट को कनेक्ट करने को बोल रहा है, जो कि मैं यहाँ पर कनेक्ट कर दूंगा, ठीक है। और एक बार मैंने अपनी साइट को कनेक्ट कर लिया, अब मैं Elementor के सारे फीचर्स यूज कर सकता हूँ, hosting यूज कर सकता हूँ। जैसे मैं कंटिन्यू विद हेलो थीम करूंगा, आप देखो यहाँ पर एक बेसिक Elementor का थीम जो है वो आ जाएगा और मैं वहां से अपनी वेबसाइट को बिल्ड कर सकता हूँ। और यहाँ पर मैं इसको स्किप करूंगा, एडिट ब्लैंक कैनवस, या फिर मैं Elementor की जो टेम्पलेट्स हैं वो इस्तेमाल कर सकता हूँ। मैं यहाँ पर एक ब्लैंक Elementor पेज से स्टार्ट करूंगा, मैं यहाँ पर क्लिक कर दूंगा ब्लैंक Elementor पेज और यहाँ कंटिन्यू करूंगा और यहाँ पर मैं ड्रैग एंड ड्रॉप करके अपनी वेबसाइट का डेवलपमेंट कर सकता हूँ। तो local W P is basically an amazing tool जो कि आप लोग इस्तेमाल कर सकते हो अपने वर्कफ्लो में। सो गाइस, आई होप कि आप लोग को इस वीडियो से अच्छी इंसाइट्स मिल गई होंगी कि किस तरह से आप लोग को अपनी WordPress वेबसाइट को सेट करना है और किस तरह से आप लोग को अपनी hosting को चुनना है। हम लोगों ने वीडियो में सीखा कि hosting कितने प्रकार की होती है, किस तरह से आप लोग अपनी वेबसाइट्स को मैनेज कर सकते हो और क्या फायदा होता है आप लोग अगर Elementor Hosting का इस्तेमाल करते हो। तो एक और hosting का प्रकार आप लोगों को बताना चाहता हूँ जो है क्लाउड hosting, जिसमें कि ऑन डिमांड आपका सर्वर स्केल हो जाता है। लेट से आपके क्लाइंट्स बहुत सारे आ गए दो हज़ार आपकी वेबसाइट पे और टिपिकली आपकी वेबसाइट पर आते हैं सिर्फ सौ क्लाइंट्स। तो ऐसे में होगा क्या कि जो क्लाउड hosting है वो अपने आप को scale up scale down on demand of client resources को स्केल कर देगी। तो कुल मिला के ये है कि अगर रैम की जरूरत है तो रैम बढ़ जाएगी, अगर अगर एसएसडी की जरूरत है तो एसएसडी बढ़ जाएगी, और अगर एडिशनल सीपीयू या जीपीयू ऐड करने की जरूरत पड़ गई तो वो भी हो जाएगा। आई होप कि आप लोग को इस वीडियो में मजा आया। अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं एंड टू एंड एक वेबसाइट आप लोगों को बनाकर दिखाऊं WordPress पे, तो नीचे कमेंट जरूर कर देना और मैं आप लोगों को end to end WordPress website बनाकर दिखाऊंगा Elementor की सहायता से, और उसको हम होस्ट भी करेंगे Elementor की सहायता से, Elementor Hosting का इस्तेमाल करेंगे, जिससे ये हमको एक बहुत अच्छा ओवरव्यू मिलेगा कि यार Elementor Hosting को इस्तेमाल करके एक्चुअल में क्या फायदा है, किस तरह से Elementor का सीडीएन हेल्प कर सकता है और क्या क्या और फीचर्स हैं जो कि आप लोगों को एक बढ़िया वेबसाइट बनाने में हेल्प कर सकते हैं। So thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.